गुरु की नगरी अमरिसर दे प्रेस क्लाप दे विचेपा इदल जीत सिंग बिटू समेथ कई पंथक लीडरां दे वलों सिखां दी एक ता कठी करण खातर हम्ब्ला मारंदा सदा दता गया सिखां अते पंजाब दे वर्तमान हलातां ते विचार चर्चा कार दे आं दिल्ली सिखां प्रती रोखदा जिकर किता गया के दिल्ली दर्बार दे वलों सिखां दी गुलामी दियां जन्जीरा नू होरवी कसे आजार है खाल सा पंथ दे तखतां दी सर बुचता मान परते श्टासे दान तांते रवायता नू ठेस पहुंचाई जा रही है सिख लीडरा ने सपश तौरते कहा कि श्रोमनी गुर्द्वारा परबंदक कमेटी समेत दूजियां गुर्द्वारा परबंदक संस्थामा आते सियास दे विच सरगरम सिख सियासी पार्टियां दी प्रोसे जोगता आते जथे बंदक समर्था टैन दीकला दे विच जा रह केंदे इस बे विश्वासी दा बे इत्फाकी दा दिल्ली दर्वार अते पंथ ते पंजाबरों दी ताकता पूरा फायदा चुकरेंगाने जहे हलातां दे विच गुरु खालसा पंथ दी शक्ती नू गुर्मत अते खालसाई जोगत दे मुताविक एक लड़ी दे विच परो जब पूलवाली पूमिकान बासके एस मकसद लई 21 अक्तूबर नू गुरु की नगरी अमरी सर विखे पंथक मसलें उते पहली विचार कोश्टी सद्दन्दा एलान कर दता गया है जथे बंदियां ने उन्हानों भी सद्दापतर दता जावेगा उन्हान दे में दे भी सामल कीते जानगे ते ओस वचार गोश्टी दे विच वचार वटंद्रा करके अग्गे वद्या जावेगा जेडियां अलेक्शन परनाली विच इसा लेनवालियां राजनी तक पार्टियां ने सिखा दियां उन्हान दे विच भी एक दुझे परती परोसे जोगता ते वचवास दी जड़ी अन्होंद पैदा होगी या इस खास मिटिंग दे विच पाई दलजीत सिंग बिटू ते इलावार जिंदर सिंग मोगलवाल लाल सिंग अकालगड अते होर पंथक लीडर सिख लीडर मौचूद सन् असी पांथ ली आये से होन भी साड़ा ओही मकसदा साड़ा कोई अपना तड़ा नी कोई पार्टी नी ना असी कोई ओदा लेया ना लेना ना अलेक्शन लड़ी ना लड़नी साड़ा मतलब या मकसद या कि पांथ नू एक सूतर चे परोणा ते जड़ी एकताया हो सदा आंत ते होन दिया मर्यादा ते होन दिया गुरू आशे अनसार होन दिया उत्थे लेके होना